photoshop की बात कर रहे हैं, थोड़ा सा कंटिन्यू करेंगे। लेसन 5 है ये, photoshop का बेसिक्स हम देख चुके हैं। इसमें हम क्या देखने वाले हैं, बहुत सारे टूल्स देखेंगे। रेक्टेंगुलर मार्की टूल है, लैसो टूल है, क्रॉप और स्लाइस है, मेजरिंग टूल्स है, रीटचिंग टूल्स है, स्पॉन्ज है, ऐसे बहुत सारे टूल्स हैं। तो एक एक करके आगे बढ़ते हैं। रेक्टेंगुलर मार्की टूल, अब ये क्या चीज होती है? रेक्टेंगुलर मार्की टूल ये सबसे ज्यादा यूज होने वाला टूल है आपका photoshop में, क्योंकि आप यहाँ चाहे सिलेक्शन करें, क्रॉप करें किसी इमेज को, या कोई कलर फिल करें, बहुत हद तक ये आप यूज करेंगे मार्की टूल को। और मार्की टूल के कुछ ऑप्शंस हैं। अब ये ऑप्शंस मैं चार नहीं कहूँगा, क्योंकि जो भी वर्जन आप यूज कर रहे होंगे हो सकता है कुछ और आपको मिले। तो बस जाना ज़रूरी है कि रेक्टेंगुलर मार्की टूल जो यहाँ पर देख पा रहे हैं, ऐसी ये रेक्टेंगुलर या स्क्वायर सिलेक्शन करना है उसके लिए यूज होता है। यहाँ पर आप देखिए सिंगल कॉलम, आपका ये वाला देखिए सिंगल कॉलम मार्की टूल है। ये एक पिक्सल वाइड सिलेक्शन लेता है और ये हाइट तक जाता है इमेज के। ऐसे सिंगल रो मार्की टूल है, यहाँ पर देखिएगा ये यहाँ से यहाँ तक एक पिक्सल तक का वाइड लेके आता है, पूरे विड्थ तक जाता है। ऐसे आपके पास इलेप्टिकल मार्की टूल है, ये आप इलेप्टिकल अगर या सर्कुलर सिलेक्शन करना है तो उसके लिए हम यूज करते हैं। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले photoshop हम ऑन कर लें, photoshop को चालू कर लें ताकि हम सीधा उस पर काम कर सकें। ये photoshop है आपका, और इसमें हम कोशिश करेंगे कि आपको मार्केट टूल का डिस्कशन करें और एक एक करके देखें क्या करते हैं हम लोग। फिर उसके बाद जो रेक्टेंगुलर मार्केट टूल है इसको कैसे ओपन करेंगे, मैं आप इसको तरीका बता दूंगा। सबसे पहले photoshop हम ओपन करेंगे, रेक्टेंगुलर मार्की टूल लेंगे। ये जो भी जिस भी जगह पे होगा, ये ज़रूरी नहीं है सेकंड हो, क्योंकि ये वर्जन पे डिपेंड करता है। और अगर आप इसको क्लिक करेंगे, होल्ड करेंगे इस आइकन को जो आपको दिखेगा टॉप लेफ्ट में, दिखाऊंगा अभी आपको, तो आपको तीन ऑप्शंस जो है जो बाकी इलिप्टिकल, सिंगल और सिंगल रो और सिंगल कॉलम वाले भी दिखाई देने चाहिए। रेक्टेंगुलर मार्की टूल जब सिलेक्ट करेंगे और उसको आप क्लिक करेंगे, ड्रैग करेंगे उस बॉक्स को किसी भी इमेज के किसी पार्ट पे, जो ब्लिंकिंग ब्लैक और व्हाइट लाइंस आपको दिखाई देगी वो इंडिकेट करेगी, ये बताएगी कि सिलेक्शन आपने कर लिया है। अब हम अपने हिसाब से इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, चाहे कुछ भी करना हो, जो भी ऑप्शन करना है। अब ये सिलेक्शन के लिए यूज होता है। अब देखिएगा अगर आप एंटर कर देंगे तो क्या करेगा, photoshop वो क्रॉप कर देगा, बाकी जो इमेज है उसको क्रॉप कर देगा। तो यहाँ पर हमारा photoshop ओपन हो गया है। Let's go to Photoshop.
ये photoshop फाइल करते हैं, ओपन करते हैं। देखिए हमारे पास कौन सी इमेज है, इसी इमेज को ले लेते हैं। एक बेबी की इमेज है ये, इसके बारे में बात हो रही है। ये देखिएगा, rectangular marquee tool, elliptical marquee tool, single row marquee tool और सिंगल कॉलम मार्की टूल। तो अगर मैं रेक्टेंगुलर मार्की टूल करूंगा तो इस तरीके से सिलेक्ट हो जाएगा। ऐसी मैं अगर इलिप्टिकल मार्की टूल करूंगा तो ये अब देखिएगा ये इलिप्टिकल एरिया ले रहा है या सर्कल एरिया ले रहा है, सर्कल भी बना सकते हैं, इलिप्टिकल ले रहा है। ऐसी आप अगर सिंगल रो लेंगे तो ये सिंगल, देखिए सिंगल रो ले रहा है, एक एक पिक्सल का ऊपर नीचे जा रहा है। इस तरीके से अगर आप सिंगल कॉलम करेंगे तो सिंगल कॉलम ले रहा है यहाँ से यहाँ तक, देखिएगा। तो हम क्या करते हैं कि एक मैं आपको ये भी बता दूं जो इसमें बताया गया है, रेक्टेंगुलर मार्की टूल है। अगर आप इसमें एंटर कर दें, देखिए इसमें बहुत सारे ऑप्शन आपके पास आएंगे। जैसे राइट क्लिक करें इसमें और आप देखिएगा ये सारे ऑप्शन आपके पास आ रहे हैं। तो ये इसको डिसलेक्ट कर सकते हैं, फेदर कर सकते हैं, सिलेक्ट इन्वर्स कर सकते हैं, यानी इसको छोड़ के बाकी सिलेक्ट हो जाएंगे। देखिए इस तरीके से कर सकते हैं आप। और भी ऑप्शन है आपके पास, फ्री ट्रांसफॉर्म पाथ है, ट्रांसफॉर्म सिलेक्शन है, और ये सिलेक्शन के लिए सबसे ज़्यादा यूज होने वाला है, तो इस सिलेक्शन को ध्यान रखिएगा आपका। ये आपका मार्की टूल है। Lasso tool, lasso type tool क्या करता है, अब अगर आपको कोई चीज सिलेक्ट करनी है, रेक्टेंगल या सर्कुलर नहीं चाहते आप, तो आप फ्री हैंड चाहते हैं, कोई एक पर्टिकुलर चीज सिलेक्ट करना चाहते हैं। अगर आपको कोई एक पोर्शन कट आउट करना, हटाना है, या कोई स्पेसिफिक सेक्शन एग्जिस्टिंग पिक्चर का सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आप लैसो टूल लेंगे। तो लैसो टूल कहाँ पर जाएंगे मैं आपको दिखाता हूँ लैसो टूल कैसे मिलता है आपको। आप देखिए ये जो लैसो टूल है, ये लैसो टूल है। तो लैसो टूल जो है, आप एक एरिया सिलेक्ट कर रहे हैं, देखिए कि मैं एक छोटा सा एरिया फ्री हैंड से सिलेक्ट कर रहा हूँ, या फिर आप और भी है हमारे पास है पॉलीगोनल। पॉलीगोनल में क्या होगा, आपको एक एक वर्टेक्स लेगा, यूं ही वर्टेक्स लेगा, पॉलीगॉन बनाएगा बाकायदा। डबल क्लिक कर देंगे तो ये अपने आप पूरा यू करके you join कर लेगा अपने आप को ना। डबल क्लिक कर सकते हैं आप, या आप राइट क्लिक करके डिसलेक्ट भी कर सकते हैं। डबल क्लिक करना पड़ेगा आपको। तो इस तरीके से आप पॉलीगॉन जितने भी आप बनाना चाहे उतना बना देगा, ठीक है। उसके बाद आप इस जगह पे आके तीसरा भी देख लीजिए, ये आपका एक तो ये हो गया, और एक और आपका magnetic lasso tool. Magnetic lasso tool देखिएगा कितने आसान से मैं जब इसको मूव कर रहा हूँ तो ये मैग्नेट की तरह जा रहा है, मैग्नेट की तरह जा रहा है। लेकिन इन सब में ध्यान रखिएगा, इन सब में आप जब भी, जैसे मैं इसको लेके आया, मैग्नेटिक टूल को लेके आया, तो ऊपर अपने आप ये सारी चीजें आ रही है, जैसे फेदर है, विड्थ है, एज कॉन्ट्रास्ट है, फ्रीक्वेंसी है, पेन प्रेशर है। तो पेन प्रेशर को आप देख लीजिए, पेन प्रेशर लगाना चाहते हैं नहीं लगाना चाहते हैं। विड्थ आप करना चाहते हैं 10, मैं कर देता हूँ इसको 50।
ठीक, जस्ट सीखने के लिए। देखिए अब कितना बड़ा हो गया ये, देखा आपने कितना बड़ा हो गया। तो और अच्छे जाके ना, वो और अच्छे एरिया में जाके, क्योंकि हमारे पास विड्थ अच्छी हो गई तो हम बहुत अच्छे से देख पाते हैं। और उसको जूम करना चाहिए तो अगर आप इसको इमेज को जूम करना चाहें तो और अंदर चले जाइए, है ना। इस तरीके से आप माउस से इसको कंट्रोल दबा के, अभी ये चला जा रहा है, अभी मैंने इसको छोड़ा नहीं है, लेकिन मैं इसको छोड़ दूंगा और हम और जूम करके जा सकते हैं। मैं इसको छोड़ देता हूँ, अभी किए जा रहा हूँ मैं। और उसके बाद या अच्छा, इसको छोड़ने का तरीका क्या है, या तो आप दोबारा इस पर चले जाइए और इस पर क्लिक कर लीजिए तो वो अपने आप छूट जाएगा, राइट। या फिर आप एस्केप कर लीजिए, ये आपके पास ऑप्शन है। मैंने एस्केप किया अभी तो हट जाएगा। ये है, तो ये आपका सिलेक्शन वाली बात है, इसमें आप सिलेक्ट करते हैं एक पार्ट को, पॉलीगोनल लैसो हो या मैग्नेटिक लैसो हो। ये पॉलीगोनल लैसो जो देखा ये सिलेक्ट करने के लिए है, लेकिन ये आपने देखा स्ट्रेट लाइन बनाता है। अगर आपको डायरेक्शन चेंज करने है उसके लिए ये सबसे बढ़िया है पॉलीगोनल, क्योंकि पॉलीगन बनता है इसमें। लेकिन मैग्नेटिक लैसो जो है ये एक एज डिटेक्शन टूल है। ये क्या करेगा, ये अपने आप को सर्च करेगा उस एज को, ऑब्जेक्ट के एज को, और अपने आप उसको पकड़ता चलेगा जैसे आप मूव कराएंगे, यानी अपने आप वो चीजों को पकड़ते मैग्नेट की तरह वो आगे बढ़ता चलेगा। देखा आपने, मैंने जब पहले उठा दिया तब भी वो अपने एरिया को वो पकड़ रहा था, अपने एरिया पे वो जा रहा था, ऑटोमेटिक चीजें वो कर रहा था। ये फायदा है इसमें मैग्नेटिक आपके लैसो में। मैजिक वैंड, मैजिक वैंड क्या होता है, जो इसको मैं समझा दूं आपको कि कलर पे बेस्ड ये आपके सिलेक्शन देगा। आपका मैजिक वैंड जो है वो कलर पे बेस्ड सिलेक्शन देगा। और ये एक कलर को आप सिलेक्ट करिए और आप देखिएगा photoshop क्या करेगा, वो उस टाइप की जितने भी वहां पर आसपास पिक्सल होगा उनको पकड़ लेगा। मैं इसको करके दिखाऊंगा आपको, लेकिन यहाँ पर मैजिक वैंड टूल है, आपको इसको कैसे लेंगे। सबसे पहले magic wand tool use choose करेंगे, इस तरीके से करते हैं। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह ना कि ये किसी को आइडिया नहीं है ये कौन कौन से टूल है, इतना याद नहीं रहता, जब तक आप करेंगे नहीं तब तक याद नहीं रहेगा। यहाँ पर मैजिक वैंड टूल ढूंढना पड़ेगा। एक बार आपने करना शुरू कर दिया, जैसे अगर इसके ऊपर आप यूं लेके आते हैं अपना माउस कर्सर, तो आपको पता बता देगा ये क्या करता है, है ना। ये अलग अलग है, जैसे ये क्रॉप है, ये मुझे पता है कि मैं इसे यूज करता हूँ, और ये अलग अलग है। तो चलिए इसको देखते हैं इसमें क्या आ रहा है। देखिए टॉलरेंस दिया है, एंटी एलियास्ड है, और अब इसमें टारगेट लेयर आपको लेना पड़ेगा कि could not use the magic wand because the target is a fill layer, right. तो ये मैजिक, इसका मतलब हमें ये समझ में आ गया कि ये मैजिक, ये जो चीज है ये मैजिक वैंड ही है, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें इन्होंने कहा कि भाई ऐसा है कि ये टारगेट जो लेयर है इसको लीजिए। अब देखिए, क्योंकि ये इधर पे चला गया था ना, ये दो लेयर बन गई थी इसके ऊपर, तो इसको चाहिए तो ये वाली लेयर पे आते हैं, और आपको पता है इसको कैसे हटाते हैं, है ना, डिलीट कर सकते हैं इसको। तो हम इस पे रहते हैं बैकग्राउंड वाले पे। अब देखिए मैंने क्या किया, इस जगह पे आया तो इसके आसपास जितने भी पिक्सल थे, जब मैं इसको करूंगा तो ये सारे पिक्सल एक जैसे हैं। मैं अब ये आंख को करता हूं, देखिएगा इसने वो वाले सारे पिक्सल जो वो वाले हैं, एक जैसे एक तरीके से कहिए कि उनकी इंटेंसिटी वैसी है या ब्राइटनेस वैसी है, उस तरफ से पकड़ लिया। अब मैं कान पे आता हूँ, देखिए ये जो कलर है वही ये कलर है पिक्सल्स का, तो उसने सारा ले लिया। ये बहुत ही पावरफुल, देखिए यहाँ करूंगा तो पूरा ये नीचे वाला एरिया ले लिया। बहुत पावरफुल टूल है मैजिक वैंड, बहुत ही ज्यादा पावरफुल और बहुत ज्यादा यूज होता है। और इससे देखिएगा आप टॉलरेंस वैल्यू है, एंटी एलियासिंग वैल्यू है, ये देखिए यहाँ पर ये टॉलरेंस है, एंटी एलियासिंग है, कॉन्टिगुअस है, यूज ऑल लेयर्स है। तो टॉलरेंस वैल्यू आप चूज करते हैं ताकि कंट्रोल कर सकें जो कलर आप देख रहे हैं ना, देखा कहाँ कहाँ कलर उसने चेंज चूज किया। तो थोड़ा छोटा आपको चेक करना है, छोटा केवल लेना है एरिया या बड़ा लेना है, उसको आप ले सकते हैं इसको टॉलरेंस वैल्यू को चेंज करके। एंटी एलियास ये क्या करता है, एक ये आप ये जो सेमी ट्रांसपेरेंट पिक्सल है ना, जो एजेस पे, जैसी वो एज पे डिटेक्ट करता है सेमी ट्रांसपेरेंट पिक्सल, उसको भी ये ले लेता है। तो उससे क्या होगा, एक बड़ी स्मूथ एज ट्रांजिशन होगा जब आप एडिटिंग करेंगे। वरना क्या होगा, आप जैसे ही करेंगे तो यहाँ यहाँ डिफरेंस दिखाई देगा। इसका मतलब है एंटी एलियासिंग जो होगा वो आपको एक बड़ा स्मूथ सा काम, मतलब जो भी एरिया आप चूज करेंगे उसका जो कॉर्नर्स है उसका बड़ा स्मूथ बना देगा। एक और है कॉन्टिगुअस। अगर आप ये चेक करते हैं कॉन्टिगुअस को, मैं यहाँ बता देता हूँ फिर से आपको, या देखिए ये जो कॉन्टिगुअस है इसको अगर हम क्लिक करते हैं तो उससे क्या होगा, ये लिमिट करेगा जो सिलेक्शन एरिया है, सिलेक्शन एरिया जो कनेक्टेड है पहले पिक्सल से जो आप क्लिक करते हैं। अगर अनचेक करते हैं इस ऑप्शन को तो ये क्या होगा कि ये सिमिलरली कलर्ड उठा लेगा। ये जो नॉन कंटिगुअस, यहाँ कॉन्टिगुअस और नॉन कंटिगुअस का मतलब है, कंटिगुअस मतलब साथ में सब जुड़े हो, नॉन कंटिगुअस मतलब साथ में ना जुड़े हो तो भी चलेगा, राइट। तो इसको सिलेक्ट करेंगे तब ऐसा होगा, कॉन्टिगुअस मिलेगा, नॉन कंटिगुअस मिलेगा। अब ये आप हो सकता है एक से ज्यादा लेयर्स पे काम कर रहे हैं, तो जैसे आपने देखा जब मैंने मैजिक वैंड को क्लिक किया तो उसने कहा कि देखिए साहब आप उस लेयर पे काम नहीं कर रहे हैं जिस पे करना चाहिए, तो उस लेयर को मैंने हटाया। अगर हम यूज ऑल लेयर करते तो उस लेयर को हमें हटाने नहीं पड़ता, हम सब पे काम कर रहे होते। ये है फायदा इसमें। फिर आप क्लिक कर सकते हैं, कोई भी कलर कर इमेज इसे सिलेक्ट करिए, और अब अगर देखिए एंटी एलियास कर दिया मैंने या नॉन कंटिगुअस कर दिया तो किस तरीके से मिलेगा, सेम चीज का अलग अलग रिजल्ट मिलेगा, है ना, ये चीज। तो ये आपका मैजिक बैंड है। उसके बाद आप इस सिलेक्शन को लेके फिर इसमें कोई काम कर सकते हैं आप, है ना। मैं तो इस पूरी चीज को देखिए, मैं पूरे इसको उस एरिया को लेके कर सकता हूँ, फिर काम कर सकते हैं, उसके बारे में बाद में जानेंगे। मैग्नेटिक लैसो टूल, जैसे मैग्नेटिक लैसो टूल के बारे में हम बात कर चुके हैं, इसमें क्या है कि मैग्नेटिक लैसो टूल जब हम सिलेक्ट करते हैं तो उसमें कुछ ऑप्शंस आते हैं, 1 2 3 4 इस तरीके से। जो सिलेक्शन ऑप्शन है उसमें नया है, ऐड है, सबट्रैक्ट फॉर्म है, इंटरसेक्ट विथ है।
तो यहाँ पर इस मैग्नेटिक लैसो में आप फेदरिंग सिलेक्ट कर सकते हैं, एंटी एलियासिंग सिलेक्ट करते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें विड्थ, कॉन्ट्रास्ट, फ्रीक्वेंसी, इस तरीके से अलग अलग ऑप्शन है जो आप सिलेक्ट कर सकते हैं मैग्नेटिक लैसो में। एक स्टाइलस प्रेशर भी है जो मैंने आपको दिखाया था। अगर आप स्टाइलस टैबलेट से काम कर रहे हैं तो आप सिलेक्ट या डीसेलेक्ट कर सकते हैं स्टाइलस प्रेशर ऑप्शन को। अगर ऑप्शन आपने सिलेक्ट किया है तो ये एक जो स्टाइलस प्रेशर आप जैसे ही दबाएंगे तो डिक्रीज करेगा एज विड्थ को। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, इमेज को सिलेक्ट करेंगे, click in the image to set the first fastening point. सबसे पहले एक पहला पॉइंट ले लीजिए, फिर फास्टनिंग ये अपने आप उसको एंकर करेगा दूसरे, जैसे जैसे आप आते चले जाएंगे fastening points anchor the selection border in place, जो जो सिलेक्शन बॉर्डर है उसके आसपास वो जाता रहेगा। अगर आप रिलीज करेंगे माउस बटन को या आप इसको दबा के रखेंगे तो वो अपने आप मूव करेगा, एक ट्रेस बना देगा। और जब आप स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट आप बता देंगे उसको, क्योंकि स्टार्ट तो शुरू करेंगे, एंड पॉइंट पे खत्म कर देंगे तो अपने आप ले लेगा उसको। Crop and slice tool, crop क्या करता है और स्लाइस क्या करता है, देखिएगा कि आपके पास ये है क्रॉप, ये टूल है क्रॉप। अगर मैं इसको इस तरीके से सिलेक्ट करूं, ये वाला एरिया मैं चाहता हूं कि ये थोड़ा सा ना ऐसा हो गया कि ये एक्स्ट्रा, कैंसिल करता हूँ, ये एक्स्ट्रा एरिया आ गया, तो मैं दोबारा इसको करता हूँ, थोड़ा इसको हटा देते हैं अभी, फिर से करता हूँ। ये वाला एरिया मैं चाहता हूँ केवल, बाकी ये वाला एरिया नहीं चाहता हूँ, तो बस इसको मैं क्रॉप करना चाहूंगा। अब देखिए यहाँ पर इसकी सब वैल्यू वगैरह आ गई कि आप क्रॉप करना चाहते हैं, हटाना चाहते हैं, कितनी ओपेसिटी रखना चाहते हैं, ये सब आपके ऊपर है। बहुत सारी चीज है, पर्सपेक्टिव वर्जन देना चाहते हैं, क्या देना चाहते हैं, तो उसके बाद आप इसको क्रॉप कर सकते हैं, है ना। यहाँ से राइट क्लिक करिए और क्रॉप कर दीजिए, वो एरिया क्रॉप हो गया। मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, मैं क्रॉप नहीं करना चाहता हूँ। तो स्लाइस टूल ये है, स्लाइस टूल एक स्लाइसिंग का काम करता है, एक इमेज को छोटे छोटे सेक्शन में बांटने का काम करता है, और ये एक साथ मिल जाएंगे जैसे जिगसॉ होता है, लेकिन इसके स्ट्रेट एज होंगे। तो दो टूल्स है हमारे पास, एक तो स्लाइस है जो स्लाइस क्रिएट करता है, और एक स्लाइस सिलेक्ट है जो आपको ये अलाउ करता है कि सिलेक्ट करें और मॉडिफाई करें एग्जिस्टिंग स्लाइसेस को। तो स्लाइस सिलेक्ट कैसे करेंगे, सिलेक्ट your image slices, उसको पहले तो इमेज स्लाइस को सिलेक्ट करिए, फिर एडजस्ट करिए उस जो साइज है स्लाइसेस का, उनके हैंडल को चेंज करके शिफ्ट की दबा के रखिए ताकि आप मल्टीपल स्लाइसेस को एक साथ सिलेक्ट कर सकें। तो करना कैसा है, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं स्लाइस टूल कैसे यूज करेंगे। हम यहां पर जाएंगे, स्लाइस टूल यूज करेंगे। अब देखिए मुझे पता नहीं है कौन सा स्लाइस टूल है, ये देखिए स्लाइस टूल है, है ना। तो हम क्या करेंगे, स्लाइस टूल सिलेक्ट करेंगे, यहाँ, राइट। अब उसके बाद हमने कहा कि click and drag over the area you wish to make into slice, तो क्लिक किया और ड्रैग कर दिया। मैं चाहता हूं कि इस एरिया को हम स्लाइस करें। रिलीज the mouse button छोड़ दिया, use the slice select tool. अब यहां पर आ गए, ये स्लाइस सेलेक्ट टूल, इस पे आ गए। You can move and resize slices by dragging inside a slice और बाय ड्रैगिंग the handles. तो आप इसको मूव कर सकते हैं, देखिए, या फिर इसके साइड को भी मूव कर सकते हैं ऐसे, इसको पकड़ के भी आप मूव कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि कैसे आप करेंगे, चाहे साइड पकड़ के कर लीजिए, चाहे इसको कर लीजिए। अब फाइल सेव, अब देखिए file save for web from the Photoshop menu. When you save the file you will have the option to save the images और a new HTML page to contain the images. अब हमने क्या किया कि हम चाहते हैं कि साहब हमारे पास और भी आ जाए, है ना, तो हम कहते हैं कि चलिए इसको भी स्लाइस करेंगे हम कहते हैं इसको भी स्लाइस करेंगे हम, ठीक, इसको भी स्लाइस करेंगे हम। ऐसे स्लाइस करने के बाद यहाँ पर आप इस पे स्लाइस सेलेक्ट टूल पे इधर उधर ले जा लीजिए। अब ये स्लाइस बन गया मेरा, एक पार्टी है, एक पार्टी है, एक पार्टी है। अब अगर आप फाइल करके सेव फॉर वेब करेंगे और इस जगह पे ले जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपने जो जो काम किया है वो सब मूवमेंट आपको यहाँ दिख रहा है, जो जो चीज लेके गए हैं आप, क्योंकि जो भी सिलेक्शन आप कर रहे हैं, क्योंकि मैंने तो एक रैंडम सिलेक्शन किया है, लेकिन जैसे ही आप प्रॉपर सिलेक्शन करेंगे आप देखेंगे कि आप इसमें और भी चीज चेंज कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। आप क्या लेना चाहते हैं, कैसे लेना चाहते हैं, सिलेक्शन सिलेक्टिव है, अडेप्टिव है, रिस्ट्रिक्टिव है, ये सिलेक्शन के ऊपर रहता है। देखिए तीन सिलेक्शन किए थे मैंने, वो अलग अलग दिख रहे हैं आपको। एक ही जगह बस थोड़े से बाल का सिलेक्शन किया था इसलिए बाल दिखाई दे रहे हैं बच्चे के, अदरवाइज आप देखेंगे कि जो स्लाइस है वो तीनों यहाँ पर हो गए। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, हम इसको सेव कर देंगे, बस यहाँ पर सेव कर देंगे, राइट। और डेस्कटॉप पे जाएंगे, हमारे पास एक फोल्डर हमने बना रखा है ऑलरेडी, ये HTML में सेव हो जाएगा। HTML के अलावा आप जिफ में भी सेव कर सकते हैं, इमेज में भी सेव कर सकते हैं, या HTML form में सीधा सेव कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जब हम वेब में काम करते हैं तो सीधा हम एक इमेज का काट पीट के छोटे छोटे बाट बना के उसका एक बहुत अच्छा सा HTML page बना सकते हैं। I hope आपको आइडिया लग गया होगा स्लाइस टूल कैसे काम करता है। इस तरीके से स्लाइस टूल काम करता है। अब क्रॉप करना है तो क्रॉप बड़ा आसान है, क्रॉप में तो कुछ भी नहीं है, छोटा एक जैसे टूल बार भी है आपके पास, यहाँ पर भी आपके पास क्रॉप ऑप्शन है। देखिए ये क्रॉप ऑप्शन है आपके पास, सीधा क्रॉप को लीजिए, उस पोर्शन पे जाइए। देखिए मैं ये वाला पोर्शन लेता हूँ और बाकायदा मैं ना एक बड़ी अच्छी बात इसमें ये है कि आपके पास देखिए मैंने क्वाड्रिलेटरल बना दिया है ना, मैं क्वाड्रिलेटरल बना के इसको क्रॉप करना चाहता हूँ। देखिए पूरा ही क्रॉप हो गया, राइट? कितने आसानी से, क्योंकि मैंने जो क्वाड्रिलेटरल था उसको मूव भी किया था, उल्टा भी कर दिया था, तो कितने आसानी से क्रॉप हो गया, कट गया ये पार्ट। तो आप new cropping area, corner drag कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। आपने जैसे देखा क्रॉप करना बहुत आसान है इसमें। इसमें जब हम क्रॉप करते हैं, जैसे मैं आपको फिर से दिखाऊं, लेकिन मैं क्रॉप करना चाहता हूं, जब मैं सिलेक्शन लेता हूं तो मेरे पास अलग अलग ऑप्शन आते हैं, वो सारे ऑप्शन मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो ये क्रॉपिंग वाला ऑप्शन है, क्योंकि क्रॉप करना पड़ता ही पड़ता है। साइज एंड प्रोपोर्शन, आप रेशियो और साइज आप ले सकते हैं क्रॉप में, ये आपके ऊपर है। ओवरले ऑप्शन है आपके पास, जो व्यू है जो आपको डिस्प्ले करना है जब आप क्रॉप करना चाह रहे हैं, तो आपके पास rule of thirds, grid, golden ratio, ये सब अवेलेबल रहते हैं। मेजरिंग टूल्स, मेजरिंग टूल्स क्या है? जब आप एक इमेज खोलेंगे photoshop में तो आप मेजर कर सकते हैं, मेजरिंग कर सकते हैं। जैसे आपका आई ड्रॉपर है, आई ड्रॉपर टूल क्या करता है, samples tool sample colour to designate a new foreground और बैकग्राउंड। अब मैं देखिए एक तरीके से चूसक का काम करेगा ये। हम किसी जगह पर जाएंगे और वहां की इमेज, वहां का यहाँ उस इमेज का पर्टिकुलर पिक्सल उठा लेंगे, या एक तरीके से कहेंगे कलर उठा लेंगे, राइट। और ये आप सैंपल कर सकते हैं एक्टिव इमेज में किसी भी जगह पे जाकर, राइट। कलर सैम्पलर मैं इसको दिखाता हूँ पहले आपको, और मैं इसको क्या करता हूँ क्लोज कर देता हूँ क्योंकि इस पर काफी हमने काम कर लिया। कैंसिल करता हूँ, हम इसको नहीं करना चाहते, don't crop, no, इसे इसी को खोल देंगे क्योंकि इसमें हमने कोई काम नहीं किया है। अब इसमें देखिएगा ये हमारे पास कुछ टूल्स हैं जो मेजरमेंट वाले टूल है, है ना। ये मेजरमेंट को टूल को देखते हैं। सबसे पहले आई ड्रॉपर टूल देखिए। जैसे मैंने ये आई ड्रॉपर टूल लिया, जैसे मैं यहां पर करता हूं देखिए कलर, तो ये वाला कलर जो है ना आई ड्रॉपर वाला, वो यहां पर आ जाएगा। देखिए यहां पर आ रहा है, मैं ब्लैक करता हूं, ये ब्लैक आ गया। तो आई ड्रॉपर टूल जो होता है वो उस जगह का कलर उठा के रख लेता है अपने पास, राइट। कलर सैम्पलर क्या होता है? कलर सैम्पलर जो होता है ये एक तरीके से आपको अलाउ करता है ताकि आप कलर वैल्यूज को व्यू कर सकें जो आपने अलग अलग स्पॉट में दिए हुए हैं। तो टूल बॉक्स में हम जाके हम कलर सैम्पलर टूल यूज करेंगे। तो हमारे पास क्या कलर सैम्पलर टूल कहाँ मिलेगा, यहाँ पर जाएंगे हम, है ना। यहाँ पर आप कलर सैम्पलर टूल ये देखिए यहाँ पर आपको दिखा रहा है। आप जैसे इस जगह पे जाएंगे ना तो आपको ये बाकायदा है कि 4 ले सकता है ये मैक्सिमम, 1 2 3 4, ये 4 पॉइंट ले लिए इसने, 1 2 3 4 पॉइंट ले लिए मैंने। अब हम क्या करेंगे, ये हमारे पास जैसे हमने टूल बॉक्स पे गए, इमेज पे गए और यहाँ पर हमने कलर सैंपल चूज किया, 4 कलर सैंपल ले लिए और ऑप्शन बार है उसमें सैंपल साइज भी चेंज कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। अभी फिलहाल 4 है। अब हम मूव कर सकते हैं सैम्पलर्स को, जो कलर सैम्पलर टूल है, किसी और स्पॉट पे भी, ताकि वहां के कलर ये पढ़ ले। तो इसने क्या किया, इन चारों को, मैं ऐसे कहने का मतलब ये है कि मैं इसको इधर से इधर उधर मूव भी कर सकता हूँ, राइट। क्योंकि यहाँ पर 4 दिया हुआ है तो मैं मैक्सिमम 4 बना सकता हूँ। अभी मैक्सिमम 4 मैंने बनाया है ना, तो ये यहाँ पर 4 हो गया, ये 4 पॉइंट हमें मिल गया। तो ये जो कलर सैम्पलर है इसको सैंपल करके यहाँ कलर लिया गया है, ये कहने का मतलब है। रूलर, अब रूलर के बारे में बात करते हैं तो फिर से इसको हटा देते हैं। अब यहाँ पर रूलर पे आते हैं।
मेजरमेंट वाले टूल में जाएंगे, हमको मेजरमेंट ढूंढना है, तो ये मेजर टूल है। तो रूलर है, यहाँ से यहाँ तक देखिए, ये इसने आपको लेंथ दिखा दी D1, angle भी दिखा दिया किस एंगल पे आप जा रहे हैं यहाँ से वहाँ। तो ये आपको रूलर टूल है जो आपको पोजीशन कर सकेगा इमेज को, एलिमेंट प्रिसाइजली। रूलर जो टूल है वह कैलकुलेट करता है डिस्टेंस दो पॉइंट के बीच में, और जब मेजर कर लेंगे तो एक उसमें एक लाइन भी ड्रॉ हो जाती है जो नॉन प्रिंट नहीं होगी। तो जो ऑप्शन बार है, इन्फो पैनल आपको बहुत सारे इन्फॉर्मेशन देता है। जैसे आप देखिए स्टार्टिंग लोकेशन क्या है, एक्स क्या है, वाई क्या है, विड्थ, हाइट, एंगल भी बता दिया इसने। तो स्टार्टिंग लोकेशन है, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया एक्स वाई एक्सेस में, एंगल मेजर जो रिलेटिव एक्सेस है उसके हिसाब से, ए के हिसाब से, टोटल लेंथ कितना ट्रैवल किया D1 आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये D1 है। इस तरीके से जो दो लेंथ ट्रैवल किया आपने D1 और D2, अगर आप प्रोटेक्टर यूज कर रहे हैं तो जो आई ड्रॉपर है वो क्या करता है, चूषक का काम करता है, यानी कि एक जगह का कलर उठा लेता है। तो आप ये वाला काम इससे कर सकते हैं। इस तरीके से कलर सैम्पलर टूल है, वो क्या करता है, एक से ज्यादा आप सैंपल उठा लीजिए, वो सारे सैंपल को कंबाइन करके आपको स्पॉट वैल्यू दे देगा। ये वाला रूलर टूल क्या करता है, एक जगह से दूसरी जगह पे जाइए, आपको ऐसे करेंगे तो आपको लेंथ दिखा देगा, एंगल दिखा देगा, क्या आपका डिस्टेंस है, एक्स वाई में कितना मूवमेंट है वो आपको दिखा देगा। रीटचिंग टूल्स, ये रीटचिंग टूल्स है, जैसे स्पॉट हीलिंग ब्रश है।